भार्टी शत्राँज संग के महासाची भारा सिंग चोहान चत्रिदगड़ मुखी मंत्री ट्रोफी अंतरराश्ट्री ग्रैन्ड मास्टर्स शत्राँड टूर्णामेन के अफचारिक उद्घाटान में शामिल होने पहुंचे इस मौके पर चतितरगर उलम्पिक संग के महासचिव गुर्चिरण सिंग होरा ने भरा सिंग चोहान का माना विवानतल पर स्वागत किया इस उसर पर उन्होंने मुख्य मंत्री हुपेश बगेल और चतित्रगर उलम्पिक संग के मासचिव होरा के कारियों की सरहना दिल से की चतित्रगर सीम ट्रॉफी अंतर राश्ट्री ग्रेंड मास्टर शत्रण चुना में 19-28 सिदंबर तक राशधानी रायपूर में आईजित की जा रही है इसके आपचारिक उद्घाटन के लिए भारती शत्रण संग के मासचिव भरत सिंग चौहान राशधानी रायपूर पहुँचे माना विमानतल के साथ होटल ग्रेंड इंपीरिया में 36 उलम्पिक संग के मासचिव गुरुचरण सिंग होरा ने 36 शत्रण प्रादिकारियों के साथ उनका जोश्रीला स्वागत किया इस मौकी पर भरत सिंग जोहान ने कहा कि राशधानी रायपूर में ये टूर्नामेंट हो रहा है जो 36 गड के लिए अत्यंत गौरों की बात है इस मौकी पर उन्होंने मुख्यमत्रि हुपेश बगेल और 36 उलम्पिक संग के मासचिव गुरुचरण सिंग होरा को आयोजन के लिए धेरो बधाया दी ये बहुत अच्छा है बहुत स्ट्रांग टूर्नामेंट है और 36 गड में मैं समस्तों जहां तक शत्रंज का सवाल है बहुत दिनों बाद बाहर आई है इतना स्ट्रांग और इतना अच्छा टूर्नामेंट है मैं समझता हूँ 36 गड़ और इस पूरे रीजिन के खिलाडियों के लिए बहुत ही मैतोपूर्ण है बहुत अच्छा रहेगा और यहां की एसोसेशन यहां की सरकार बहुत अच्छा सपोर्ट कर दिये चेस को यह बहुत अच्छी बात है वही 36 गड़ राजे शत्रण्ज संग द्वारा रायपूर खिल भारती शत्रण्ज महासंग राजे के खेल युवा कल्यान विभाग और 36 ओलंपिंग संग की तत्वावधान में होटल ग्रेंड इंपेरिया और शगुन फार्म में चेसिस परधा करवाया जरहा है इस स्थर की प्रतिविता 36 गड़ में 22 साल के बाद हो रही है इसमें 16 ग्रेंड मास्टर्स 27 इंटरनेशनल मास्टर्स 3 वुमेन ग्रेंड मास्टर्स 11 वुमेन इंटरनेशनल मास्टर्स और 14 फीडे मास्टर्स साथ ही 375 इंटरनेशनल रेटेट प्लियर्स शामिल हो रहे हैं इस इस बर्धा में विजेता के लिए ट्रॉफी के अलावा कुल 35 लाख रुपए की पुरसकार राशी रखी गई है ये अब तक की सरवाधिक इनामी राशी है प्रतुगिता दो वर्गों में होगी मास्टर्स वर्ग की सपर्धा होटल ग्रेंड इंपेरिया में होगी इसमें 10 राउंड होंगे जो प्रती दिन दो पहर बाद 3 बजे खेले जाएंगे मास्टर्स वर्ग में 23 लाख रुपए और ट्रॉफी विजय खिलाडियों को दिये जाएंगे वहीं चेलेंजर्स वर्ग की सपर्धा वियाई पिरोड स्थित शगुन फार्म में होनी है इसमें 9 राउंड होंगे बिरो रिपोर्ट ग्रेंड इसीन न्यूज